नागरिकों की सेंपल लेकर आज इरान से एक विशेश विमान दिल्ली पहुंच रहा है, ये वो भारतिये हैं जो देश लोटना चाहते हैं, लेकिन आशंका है कि ये लोग कोरोना वारिस से पिरित हैं, इरान में करीब 2000 लोग फसे हुए हैं और कोरोना वारिस को देखते उसमें कोई नागरिक नहीं आएगा, विमान की वापस जाते समय भारत आए इरानी नागरिक लोट सकते हैं, इस बीच विदेश मंत्राले को भारत में आए इरान के 4500 नागरिकों की तलाश है, चीन के बाद इरान ही कोरोना वारिस से सबसे ज़्यादा प्रभावित है, इस लगातार बढ़ती जा रही है और इस वक्त दुनिया के 90 से ज़्यादा देशों में लोग कोरोना वारिस की चपेट में आ चुके हैं, लीदल एंड में भी कोरोना वारिस की पुष्टी हो चुकी है, ये खतरनाक वारिस इरान में भी कई लोगों की जान ले चुका है, अमे दर्शमलव तीन अरब डॉलर के एक का बिल को मन्जूरी दी है